साथियों, microsoft excel में काम करते हैं, वहाँ पे आप सैलरी बनाते हैं, आपने सैलरी स्लिप तैयार करनी है या फिर किसी के आपने रिपोर्ट कार्ड तैयार करने हैं स्टूडेंट्स के, तो आपको उन सैलरी स्लिप को सभी एम्प्लॉयज़ को भेजना होता है। सबसे पहले तो उसकी PDF फाइल create करेंगे, फिर हम उन एम्प्लॉयज़ को वो सैलरी स्लिप मेल करेंगे। और ये काम अलग-अलग हो सकता है, या तो हमने इंडिविजुअल सैलरी स्लिप तैयार करनी है, पे स्लिप कह सकते हैं, पे स्लिप तैयार करी, उसको हमने PDF में कन्वर्ट किया, फिर हमने उस एम्प्लॉय को मेल किया। तो इस काम को हम दो तरीके से करेंगे। एक तो हम इंडिविजुअल सैलरी स्लिप की PDF बनाएं और उसको मेल करें, और एक हम काम करें बल्क में, और ये काम ऑटोमेटिक तरीके से करें कि हमने सिर्फ एक क्लिक किया, क्लिक करते ही PDF फाइल भी create हो जाए और वो ऑटोमेटिक मेल भी हो जाए उसी एम्प्लॉय के पास जिस एम्प्लॉय की वो सैलरी स्लिप है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो इसको बिल्कुल भी मिस ना करें, इसको अंत तक ज़रूर देखें। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो इस सैलरी स्लिप को देखिए, यहाँ पे आपको कहीं भी क्लिक करने को नहीं मिलेगा, ये फुल्ली प्रोटेक्टेड है। सिर्फ क्या चलेंगे यहाँ पे, जो हमारे बटन है, हमने प्रिंट निकालना है सिंगल स्लिप का, या फिर बल्क में प्रिंट निकालना है, या हमने मेल करना है, PDF create करनी है, ये बटन एक्टिव मिलेंगे। और आपको दो चीज़ें यहाँ पे मिलेंगी, किस एम्प्लॉय की, वहाँ से हम एम्प्लॉय चुन सकते हैं, या फिर किस मंथ की, तो हम मंथ चुन सकते हैं यहाँ से, जैसे फरवरी मंथ चुनेंगे या फिर जनवरी या मार्च या अप्रैल, जिस मंथ की हम सैलरी स्लिप जनरेट करना चाह रहे हैं वो सैलरी स्लिप हम यहाँ से ले सकते हैं। और यहाँ पे मिलेगा आपको सभी मंथ्स का पूरा डेटा, पूरी डिटेल्स मैंने यहाँ पे डाली हुई है। ये सैलरी स्लिप और ये सैलरी टेबल हम किस प्रकार से बनाएंगे, यदि आप ये सीखना चाहते हैं तो हमें कमेंट्स में लिख के बताएं। मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे कि हमने जो भी सैलरी स्लिप है उसकी PDF तैयार करनी है। जैसे हम इस बटन पे क्लिक करें तो जो एम्प्लॉय हमने चुना है उसकी PDF जनरेट हो जाए और उसको मेल हो जाए, या फिर मंथली हमने बल्क में PDF बनानी है सभी की, तो क्लिक करते ही सभी की PDF फाइल हमारे पास सेव हो जाए जिनकी भी पे स्लिप बननी है, और सभी के पास उनकी पे स्लिप मेल भी हो जाए ऑटोमेटिक। हम सिर्फ ये सीख रहे हैं आज। तो पहले मैं इसको अनप्रोटेक्ट करा लेता हूँ ताकि मैं आपको सिखा सकूँ। तो यहाँ से हम इसको अनप्रोटेक्ट करा लेते हैं, राइट। तो कंप्लीट अनप्रोटेक्ट है। देखिए बाकी मैंने वी लुकअप फॉर्मूले लगाए हैं। तो ये सारा मैं आपको डिटेल से सिखाऊंगा, इसके लिए आप हमें कमेंट्स में लिख के बताएं। तो हम ऑटोमेटिक PDF जनरेट और मेल का कोड किस प्रकार लिखेंगे, उसके लिए हम डेवलपर में चले जाएंगे। यदि आपके पास डेवलपर टैब नहीं है तो सीधा आप फाइल में जाएं। फाइल के अंदर आपको मिलेगा यहाँ पे ऑप्शन, ऑप्शन के अंदर आप यहाँ से चुन ले कस्टमाइज़, और कस्टमाइज़ रिबन के अंदर आपको यहाँ पे देखो डेवलपर मिल जाएगा, इसको चेक कर लें। यदि आपके पास अनचेक है, पहले ही चेक है तो चेक रहने दें, ओके करा दें।
या फिर आप यहाँ भी देखोगे ऊपर, यहाँ से आप क्लिक करेंगे और यहाँ से चले जाएंगे मोर कमांड्स के ऊपर। मोर कमांड्स के ऊपर फिर से कस्टमाइज रिबन करेंगे तो यहाँ भी मिल जाएगा, राइट। ओके करा लेते हैं हम इसको। डेवलपर के अंदर आपको मिल रहा है यहाँ पे विजुअल बेसिक, तो विजुअल बेसिक हम यहाँ से क्लिक करके चलाएं या फिर अपने कीबोर्ड से प्रेस करें ऑल्ट प्लस एफ इलेवन। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँ या फिर ऑल्ट के साथ एफ इलेवन प्रेस करूँगा तो आपके पास एक ऐसे विजुअल बेसिक की विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे हम काम कर रहे हैं इस फाइल के अंदर और चले जाएंगे इंसर्ट में, इंसर्ट के अंदर करेंगे मॉड्यूल्स, ठीक है। हम एक नया मॉड्यूल ले लेंगे, इसको मैं थोड़ा सा कम करा देता हूँ क्योंकि हम कोडिंग करेंगे तो हमको ये विंडो थोड़ी सी बड़ी चाहिए। ओके, तो सबसे पहले तो हम मैक्रो का नाम डिसाइड कर लें। मैं यहाँ पे करता हूँ सब रूटीन के साथ सेंड रिमाइंडर के नाम से, ठीक है। यहाँ पे हम सबसे पहले तो डायरेक्टरी चूज़ करेंगे अपनी कि हमने जो पीडीएफ फाइल सेव करनी है वो कहाँ पे सेव करानी है, ठीक है। अब देखो मैं आपको दिखाता हूँ, कोई भी हम एक फोल्डर बना लेते हैं। मैंने एक फोल्डर बनाया यहाँ पे डेस्कटॉप के ऊपर प्रिंट पीडीएफ नाम का, ठीक है। इसकी लोकेशन ले लेंगे, जहाँ भी आपने डायरेक्टरी बनाई है उसके ऊपर राइट क्लिक करके हम चले जाएँ प्रॉपर्टीज़ के अंदर, और इसकी प्रॉपर्टीज़ के अंदर देखो लोकेशन ये है। इस लोकेशन को मैं यहाँ से कॉपी करा लेता हूँ और फिर से वापस से हम अपने कोड में आ जाते हैं यहाँ पे, और इधर हम करेंगे सी एच डी आई आर, ठीक है। हमने choose directory double quotes use करेंगे और यहाँ पे करा देंगे पेस्ट हम उस लोकेशन को जो हमने वहाँ पे रखी है। क्लियर? इतना काम सिंपल था। आगे चलते हैं। अब हमने जिस सीट की पीडीएफ चाहिए, अब देखो पीडीएफ हमको किसकी चाहिए, हमको इस सैलरी स्लिप की, इस पे स्लिप की पीडीएफ चाहिए ना। तो ये कौन सी सीट हमारे पास पे नाम से है। अब ये पे की सीट सीट वन है या सीट टू है या सीट थ्री है, नहीं पता हमको, तो हम उस नाम से बना लेंगे। तो हम कहीं भी हैं, किसी भी सीट के अंदर से या फिर यहीं पे हैं तो क्लिक करेंगे उसके ऊपर, तब सीधा हम इसी सीट के अंदर आ जाएं। तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे सीट्स, और सीट्स के अंदर इसका नाम पे डॉट सेलेक्ट, ठीक है। हमारी ये सीट सेलेक्ट हो जाए और ये सेलेक्ट होते ही active sheet dot export as fixed format, किस फिक्स्ड फॉर्मेट में एक्सपोर्ट हो जाए उसके लिए मैं बता दूं, ये जो हमने फॉर्मूला लिखा है, ये जो क्लास है, इसके जितने भी फर्स्ट करेक्टर होंगे ये आपने कैपिटल में रखने। देखो एक्सपोर्ट, उसके बाद हमने करना है एज को ए को कैपिटल, फिक्स्ड के हमने एफ को कैपिटल करना है और फॉर्मेट के भी हमने एफ को कैपिटल करना है। किस फॉर्मेट में हो जाए वो हम टाइप यहाँ पे दे देंगे, आप डायरेक्ट लिख लें या फिर मैं आपको समझाता हूँ। हम यहाँ पे लिखेंगे टाइप कोलन इक्वल टू किस टाइप में से हो जाए, ये हो जाए भाई एक्सेल टाइप पीडीएफ।
ये फॉर्मेट हमको चाहिए। Comma file name, file name के अंदर हम डाल देंगे जिस नाम से हमने वो फाइल सेव करानी है। किस नाम से सेव करानी है भाई, नाम के अंदर मैंने आपको बताया था, नाम के अंदर फुल लोकेशन के साथ नाम आएगा। तो लोकेशन हमारी ये है, इसी लोकेशन को मैं यहाँ पे पेस्ट करा देता हूँ। डेस्कटॉप पे हमने फोल्डर किस नाम से बनाया है, उस फोल्डर का नाम मैंने बनाया है प्रिंट PDF के नाम से। हो गया फोल्डर। फिर से बैक स्लैश यूज़ करेंगे और डबल कोट्स क्लोज। पहली लोकेशन हमारी क्लियर, थोड़ा सा समझते रहिए हमने फाइल का नाम कैसे देना है। इसके अंदर हमने फाइल किस नाम से सेव करनी है भाई, हमारी फाइल सेव हो जाए यहाँ पे देखो एम्प्लॉय आईडी के नाम से एक तो, क्योंकि उस फाइल के ऊपर एम्प्लॉय आईडी तो होनी चाहिए, तभी तो हम पहचानेंगे किस एम्प्लॉय की है। दूसरा साथ में डैश लगा के नेम भी आ जाए, तो उस फोल्डर में हम अच्छी तरह से पहचान पाएंगे कि ये जो PDF जनरेट हुई है किस एम्प्लॉय की हुई है। तो ये देखो, ये तो है हमारा इसमें डी सेवन के अंदर और ये है हमारा डी नाइन के अंदर, राइट है, ध्यान रहेगा। तो अब हम ये दोनों नाम यहाँ पे ऐड कराएंगे। पहली तो लोकेशन हो गई, एंड परसेंट यूज़ करेंगे और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे इसी सीट को, क्योंकि हम फिलहाल पे वाली सीट के अंदर है ना, तो इसी के अंदर हम करेंगे रेंज। कौन सी रेंज, पहली रेंज हमारी डी सेवन ही तो है, ध्यान है ना, डी सेवन आ जाए वहाँ पे, डॉट वैल्यू, उसकी वैल्यू, एंड एक बीच में डैश भी लगे तो हम डैश यूज़ करेंगे, कोट्स, थोड़ा सा स्पेस डाल दें, कोट्स स्पेस डैश स्पेस और फिर कोट्स। तो क्या हुआ, जो रेंज डी सेवन के अंदर है वो एम्प्लॉय आईडी है वो आ गई, फिर उसके बाद एक डैश लग जाए और डैश के बाद एम्प्लॉय का नेम आ जाए, तो वो नेम कहाँ पे, वो नेम भी हमारा रेंज, कौन सी रेंज के अंदर है वो, वो डी नाइन के अंदर है वो रेंज, है ना, डी नाइन के अंदर एम्प्लॉय का नेम है यहाँ पे, ये रहा, ये डॉट वैल्यू एंड एक्सटेंशन भी तो होगा। फाइल कौन सी सेव हो रही है, वो एक्सेल फाइल थोड़ी सेव हो रही है, वो फाइल सेव हो रही है dot P D F file, that's all. इस फाइल को साथ साथ हम जैसे ही फाइल जनरेट हो तो ओपन भी हो जाए, ओपन करके देखना चाहें तब हम कोमा यूज़ करेंगे और करेंगे open after publish equal to true, right. हो गया काम हमारा ख़त्म, हमारी PDF फाइल जनरेट हो गई। नोट कर लिया आपने, देख लिया। एक बार इस कोड को हम चला के देखें। यहाँ पे हम इस कोड को चला के देखते हैं। मैं करता हूँ, पहले देखो हम इस फाइल के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ से क्या उस फाइल के अंदर पहुँचेंगे हम? मैं यहाँ पे आता हूँ और करता हूँ एफ एट को प्रेस, हमारा मैक्रो यहाँ पे स्टार्ट हुआ, फिर से एफ एट डायरेक्टली ढूंढी, आगे चलेंगे, सीट पे के अंदर पहुँच जाएगा। जैसे मैं एफ एट करूँगा, देखो पे वाली सीट यहाँ पे चेंज होगी ना, एफ एट के अंदर पहुँच गया।
ये हमारा दूसरा मैक्रो खुल गया, यहाँ से इसको मैं क्लोज ही करा देता हूँ। यहाँ पे मैं एफ एट करता हूँ तो देखो अब यहाँ पे इस नाम से एक पीडीएफ फाइल हमारे बन जानी चाहिए। पहले तो हम वो फोल्डर चेक कर लेते हैं, मैं साथ में अब वो फोल्डर ओपन करा लेता हूँ। इसके अंदर देखो ये ब्लैंक है, कोई पीडीएफ फाइल नहीं है इसके अंदर। और अब हम इस कोड पे वापस आते हैं और यहाँ पे अब मैं एफ एट प्रेस करता हूँ तो क्या यहाँ पे पीडीएफ बन जाएगी? देखो मैं करता हूँ यहाँ पे एफ एट प्रेस, तो ये थोड़ा सा देखो यहाँ पे क्रिएट हो गई। किस नाम से क्रिएट हुई पीडीएफ? ये पीडीएफ हुई है हमारी एम्प्लॉय के नाम से। देखो ओपन भी होगी क्योंकि मैंने वहाँ पे ओपन की कमांड दी थी, राइट। क्लोज कराते हैं इस पीडीएफ को और देखो ये एम्प्लॉय आईडी और साथ में आ रहा है एम्प्लॉय नेम, राइट। इसी प्रकार हमने सभी की पीडीएफ बनानी है। अभी हम इंडिविजुअल बना रहे हैं, बल्क में भी बनाएंगे। और जैसे ये पीडीएफ फाइल हमारी क्रिएट हो जाए तो तुरंत मैसेज आ जाए कि पीडीएफ फाइल जनरेटेड सक्सेसफुली। तब इसको मैं स्टॉप कराता हूँ और यहाँ पे हम मैसेज टाइप कर देते हैं। मैं करता हूँ एमएसजी बॉक्स और इसके अंदर डाल देते हैं पीडीएफ फाइल जनरेटेड सक्सेसफुली। बस ये मैसेज हमारे पास फ्लैश हो जाएगा जैसे पीडीएफ फाइल जनरेट हो जाएगी और ओपन भी होके आ जाएगी। हमको ओपन नहीं करनी है भाई, सिंगल फाइल तो ओपन हो जाए। अगर बल्क में करेंगे तो सारी फाइल ओपन होगी तो हमारा सिस्टम हैंग होके रह जाएगा। तो क्या करें, हम इसको यहाँ से लास्ट में जो हमने ट्रू किया है इसको हटा देंगे, हम ओपन नहीं करेंगे। अब इसके बाद हमने इसको मेल कराना है, तो मेल कराने के लिए हम यहाँ पे एक वेरिएबल डिफाइन कर लेंगे। और वो वेरिएबल क्यों लेंगे, क्योंकि हमने अपनी इस फाइल को जो हमारी फाइल जनरेट हुई है इसको हमने अटैच कराना है आउटलुक पे। तो आउटलुक के ज़रिए मेल करेंगे, उसके लिए आपका आउटलुक एक्टिवेट होना चाहिए। यदि आपका आउटलुक एक्टिवेट नहीं है तो किस प्रकार एक्टिवेट करेंगे उसके लिए भी मैं वीडियो बनाऊंगा, और वैसे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप वो देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लेते हैं एक तो variable dim Outlook app as object, ठीक है। एक हम लेंगे डिम आउटलुक मेल आइटम के नाम से बना लेते हैं एज ऑब्जेक्ट, और एक वेरिएबल और बना लेते हैं, हमने फाइल को अटैच कराना है तो यहाँ पे मैं दे देता हूँ माई अटैचमेंट एज ऑब्जेक्ट, ठीक है। तीन वेरिएबल हमने ले लिए। पहला वेरिएबल हमने एक्टिवेट करना है आउटलुक को, उसके अंदर मेल ऑब्जेक्ट हमने एक बनाया और एक हमने बनाया उसमें अटैचमेंट ऑब्जेक्ट का। अब हमने अटैच करना है किस फाइल को, तो सबसे पहले तो हमने सेट करना है उस फाइल को। हम यहाँ पे करेंगे set Outlook app equal to create object. ये ऑब्जेक्ट हमारा कौन सा होगा, ये हमारा होगा आउटलुक डॉट एप्लीकेशन, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट हमारा हो गया आउटलुक एप्लीकेशन का। दूसरा हम सेट करेंगे आउटलुक मेल को है ना, मेल आइटम को, तो आइटम फ़िलहाल हम यहाँ पे डाल देंगे ज़ीरो आइटम, क्योंकि फ़िलहाल ज़ीरो रहेगा। जब हमारी कोई फाइल अटैच होगी तब वहाँ पे कितनी फाइल अटैच हम कर रहे हैं वो काउंट दिखाएगा। तो हम यहाँ पे ज़ीरो डाल देते हैं इसके ऑब्जेक्ट में। और तीसरा हम सेट करा देंगे अटैचमेंट को, इसको भी हम Outlook mail item dot attachment. ठीक है, यहाँ पे स्पेलिंग का चेक करते रहें, स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए वरना ऑब्जेक्ट एरर आ सकती है हमारे पास। सेट करने के बाद अब हमने सीधे अपने आउटलुक पे चले जाना है। तो आउटलुक के लिए यहाँ पे हम करेंगे सबसे पहले तो विद आउटलुक मेल आइटम, इसमें पहला तो एड्रेस टू, हमने किसको भेजना है वो एड्रेस यहाँ पे आ जाए। तो इसमें थोड़ा सा ध्यान दें किसको भेजना है हमने। देखो हम वापस से एक्सेल फाइल ओपन कराते हैं, हमने इसको भेजना है, ठीक है ना, क्योंकि जिसकी ये मेल आईडी, जिसकी भी हम यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी चेंज करते हैं मेल आईडी उसी की आएगी। तो इस मेल पे हमने भेजना है। तो ये है हमारा डी ट्वेल्व, तो यहाँ पे हम डी ट्वेल्व एड्रेस डालेंगे। डी ट्वेल्व कैसे डालेंगे, यहाँ पे हम लेंगे सीट्स, कौन सी सीट्स, पे वाली के अंदर है, डॉट रेंज, कौन सी रेंज हमने बताई है, हमने बताई है डी ट्वेल्व, डी ट्वेल्व के अंदर ही तो मेल आईडी है ना, इस मेल आईडी से वो मेल आईडी उठा ले, एड्रेस में चली गई मेल आईडी। हम सब्जेक्ट क्या लिखना चाह रहे हैं वो सब्जेक्ट यहाँ पे देंगे। सब्जेक्ट के अंदर हम भाई जो भी सब्जेक्ट आप लिखना चाहते हो, मैं करता हूँ ये पे स्लिप है, ठीक है। अब भाई हम मैसेज क्या देना चाहते हैं बॉडी टेक्स्ट के लिए, तो यहाँ पे करेंगे हम बॉडी टेक्स्ट के लिए। बॉडी के अंदर हम लिख देते हैं भाई please find enclose file of pay slip, ठीक है, इन अटैचमेंट। ये सब्जेक्ट में और बॉडी टेक्स्ट में आप कोई भी टेक्स्ट अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं। अब हमने अटैचमेंट यहाँ पे लेके आनी है, तो अटैचमेंट आएगी, तीन चीज़ें तो हमारी होगी मेल के अंदर। हमने आउटलुक में किसको मेल भेजनी है वो एड्रेस आ गया, क्या सब्जेक्ट हम क्या भेज रहे हैं और बॉडी टेक्स्ट आ गया। अब वो फाइल अटैच भी करनी है तो हम उसके लिए तीसरा वेरिएबल यूज़ करेंगे माई अटैचमेंट डॉट ऐड। कौन सी फाइल ऐड करानी है हमने, हमने वही वाली फाइल ऐड करानी है। पेस्ट कराएंगे, मैंने ये फॉल्स वाला पेस्ट करा दिया, वहीं से एड्रेस को पेस्ट कराएंगे, हमारे पास ये रहा, ठीक है। इसको मैं यहाँ से कॉपी करा लेता हूँ, कंट्रोल सी, बल्कि इसकी बजाय हम यहाँ से ये पूरा एड्रेस कॉपी कराएंगे, ये वाला, ठीक है। इसके अंदर पूरी लोकेशन हमारी और फाइल का कंप्लीट नाम भी यहाँ पे हमारे पास शामिल है। इसको थोड़ा सा इधर खिसकाते हैं और पूरा हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे, पूरा नाम, क्योंकि यही नाम तो उठाएगा। कॉपी करा लेंगे इसको हम और यहाँ पे डाल देंगे अटैचमेंट के अंदर, इधर पेस्ट। ये लीजिए हमारा पूरा नाम यहाँ पे पेस्ट हो गया, कंप्लीट एड्रेस। ये फाइल अटैच हो जाएगी वहाँ पे। फाइल अटैच हो गई, अब सेंड कर देंगे, डॉट सेंड और एंड विद, बस। अब एक चीज़ और कर सकते हैं हम इसमें कि जैसे फाइल हमारी जो मेल सेंड हो जाए वो आउटलुक से हम उसको हटा भी सकते हैं। उसके लिए हम यूज़ करेंगे set Outlook mail item equal to nothing create, फिर set Outlook app equal to nothing, close भी होनी है साथ साथ आउटलुक ऐप। अभी देखिए फ़िलहाल मैं इनको कमेंट करा देता हूँ और एक बार इस कोड को रन करा के देखते हैं। सेंड को भी मैं यहाँ पे नहीं करता हूँ, ठीक है, सेंड को भी कमेंट करा देता हूँ। अभी इसके लिए एक छोटी सी सेटिंग यहाँ पे करनी पड़ेगी। आप देखो यहाँ पे टूल्स में जाएंगे, टूल्स में आपको मिलेगा रेफरेंस, और रेफरेंस के अंदर एक तो ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 16.0 ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी, ये आपके पास चेक होना चाहिए। और एक थोड़ा सा और नीचे चलेंगे हम, एम के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा एम के ऊपर माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक। यहाँ पे थोड़ा और खोजेंगे तो आपको मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक 16.0 ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी, इसको भी चेक करा लें और ओके कर दें। और यहाँ से ये फाइल जो हमारी जनरेट हुई थी इसको भी डिलीट करा देते हैं। अब देखो इस कोड को हम रन कराएंगे एफ एट से आराम से धीरे धीरे, तो यहाँ पे पीडीएफ फाइल देखते हैं बनती है। मैं यहाँ पे वापस से शुरू से करता हूँ एफ एट, तो देखो यहाँ पे हमारी एक पीडीएफ फाइल create हो जाएगी इस लिंक से। जैसे एफ एट करेंगे हम तो एक पीडीएफ फाइल जनरेट होगी, दिखाई दे रही है आपको। सीधा हम यहाँ पे आ गए, ये आउटलुक हमारा चल जाएगा यदि आपने आउटलुक एक्टिवेट कर रखा है तो, राइट। यहाँ पे एरर आ गई, देखो ऑब्जेक्ट रिक्वायर्ड, मैंने कहा था स्पेलिंग चेक करते रहना, कहीं पे मिस्टेक हो सकती है। यहाँ पे हमने Outlook mail item Outlook app, देखो यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट रिक्वायर्ड आ गई हमारे पास। एक बार स्टॉप कराते हैं, ये app A double P app create item I T E M, ये भी हमारे पास देखो स्पेलिंग मिस्टेक है, आइटम। फिर से हम रन कराते हैं शुरू से तो ये ओवरराइट हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। हम वापस से आते हैं इसको जनरेट कराते हुए, पीडीएफ फाइल हमारे पास ये ओवरराइट हो गई, वापस चलते हैं, फिर से मैं करता हूँ एफ एट। अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट एरर आ गई, कोई ना मिस्टेक, I T E M देखते हैं कहाँ पे हमारे पास इसके अंदर माई अटैचमेंट, स्पेलिंग चेक कराएं, अटैचमेंट स्पेलिंग यहाँ पे माई अटैचमेंट की तो सही है, Outlook mail item dot attachments, यहाँ पे देखो ये रिक्वायरमेंट हमारे पास ये एरर आ गई अटैचमेंट्स, लो मैंने सभी को अटैचमेंट्स कर दिया है। अब हम देखते हैं कि हमारा जो मेथड है वो फेल होता है या नहीं होता है। वापस से F8 करते हैं। लीजिए, सही है ना, मैंने सभी को यहाँ पे स्पेलिंग को ठीक कर लिया है, तो हमारा ऑब्जेक्ट मेथड सही हो गया। अब पहुँच गए हम सीधा आउटलुक के ऊपर। अब हमारा आउटलुक चलेगा यहाँ से। मैं करता हूँ F8 टू एड्रेस में हमारा वो एड्रेस पहुँच गया, सब्जेक्ट के अंदर हमारा सब्जेक्ट पहुँच गया और बॉडी टेक्स्ट के अंदर बॉडी टेक्स्ट पहुंच गया। अब हमारी अटैचमेंट पहुंच जाएगी। जैसे मैं F8 करूंगा अटैचमेंट भी हमारी पहुंच गई और एंड विथ। देखो यहाँ पे हमारी सारी चीज़ें आउटलुक पे पहुंच गई। फिर से मैं करता हूं F8 को प्रेस, तो कह रहा है PDF file generated successfully, message आ गया, ओके करा देंगे और एंड कराएंगे इसको। तो अब हम इसको हटा देते हैं। मैं यहाँ से इसको सेंड को चालू कर देता हूँ, तो जैसे हमारी अटैचमेंट हो जाएगी तो मेल हमारी सेंड हो जाएगी। और एक बार मैं इसको रन करा के दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे करता हूँ क्लिक, तो हमारी मेल एक बार में जनरेट होगी हमारी PDF और वो मेल हो जाएगी। कह रहा है PDF फाइल जनरेटेड सक्सेसफुली। इस मैसेज में आगे हम बढ़ा देंगे and mail it, right, message को बढ़ा सकते हैं, ओके करा देंगे। अब देखिए मैं आपको आउटलुक में ले जाके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए मेरे पास एक मैसेज भी आया आउटलुक का, है ना, और इधर अब टाइम हो रहा है सात बजकर उन्नीस मिनट और मैं आउटलुक यहाँ पे आपको ओपन करके दिखाता हूँ मैसेज के अंदर। तो देखो यहाँ पे मेल डिलीवरी सब्जेक्ट यहाँ पे दिखा रहा है फेल्ड का, ये सात बज के अठारह मिनट पे, सात उन्नीस हमने टाइम देखा, सात अठारह पे हमने अभी मेल करी है। ये डिलीवरी फेल दिखा रहा है। इसको ओपन करके देखते हैं मेल को। देखो ये कह रहा है एड्रेस नॉट फाउंड है ना, Amit at the rate Gmail dot com, क्योंकि हमने यहाँ पे देखो फर्जी एड्रेस डाले हुए हैं। ये रहा देखो Amit at the rate Gmail, इसी के पास मेल गई है, तो ये एड्रेस गलत है इसलिए फेल्ड हो गया। तो अब हमने ये काम बल्क में करना है, यानी कि सभी को मेल भेजना है, सभी की PDF जनरेट करानी है। तो यहाँ से एक PDF जनरेट हो रही है और एक वो मेल जा रही है। तो हम क्या करें, यहाँ पे हम एक लूप चला दें। तो लूप क्या करेगा, बारी बारी से लूप चलेगा और एक एक करके सभी की PDF यहाँ पे जनरेट करेगा। तो सभी के जो एम्प्लॉय आईडी है यहाँ से तो चेंज नहीं कर सकता, अपने आप चेंज तो नहीं करेगा। तो हम कहाँ से चेंज करेंगे, हम उस सीट के अंदर जाके चेंज कराएंगे। हम यहाँ से चेंज करा देंगे। ये हमारा है बी कॉलम और हम लूप चला देंगे बी थ्री से जहाँ तक भी हमारे पास एम्प्लॉय है, है ना। यहाँ पे मेरे पास फोर्टी थ्री तक है, तो हम चला देंगे लूप को तीन से तैंतालीस तक। तो लूप चला दें हम, हम चलते हैं वापस से कोड के अंदर और इस कोड को मैं कंप्लीट कॉपी करा लेता हूँ एक बार, कंट्रोल सी और नीचे आके करा देता हूँ पेस्ट। कॉपी नहीं हुआ, हो गया, हो गया पेस्ट। इसका नाम हम दूसरा डाल देते हैं, इसका नाम मैं कर देता हूँ सेंड रिमाइंडर बल्क।
ठीक है, ये हमने इसका नाम डाल दिया और इसमें हमने एक लूप चलाना है। अब पहले तो यहाँ पे गैप बना के एक काम करें, जो भी हमने वेरिएबल लिए थे इनको ऊपर ले लेते हैं। यहाँ से मैं कट करा देता हूँ और यहाँ पे वेरिएबल डिफाइन करा देता हूँ। अब हमने जो ये चीज़ ली है एक्टिव सीट, इसकी जगह आप ऐसे भी लिख सकते हैं, एक्टिव सीट की जगह इसको मैं कराऊँ डिलीट और यहाँ से ये वाला मैं करा दूँ कट और यहाँ पे करा दूँ पेस्ट, तब भी हमारा वही काम है ना। एक्टिव सीट का मतलब क्या हो गया, हम सीट्स पे वाला हो गया। फाइल तो हमारी यही जनरेट होगी, लेकिन कैसे जनरेट होगी, ये एक लूप के जरिए जनरेट होगी। तो डायरेक्टरी भी हमको दोबारा से लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एड्रेस हमने डायरेक्टरी यहाँ पे दे रखा है, तो वापस से इसको भी हटा सकते हैं। इतना हमने काम बचा लिया, तो यहाँ पे काम बचा लिया किस लिए, हम यहाँ पे ताकि कोड ज़्यादा ना बढ़े, हम यहाँ पे फोर लूप चला देंगे। हम करेंगे फोर एन इक्वल, कहाँ से कहाँ तक चलाना है हमने, हमने चलाना है थ्री टू फोर्टी थ्री, है ना, तीन से तैंतालीस तक चलाना है, इतना हमारे पास डेटा है। आपके पास जितना डेटा हो उतने तक आप इस लूप को चला सकते हैं। अब ये लूप चलेगा तो यहाँ पे हमारे पास एम्प्लॉय आईडी भी चेंज होनी चाहिए। तो एम्प्लॉय आईडी कहाँ से चेंज होगी, वहाँ से आएगी जो तीन सौ तैंतालीस तक एक एक एम्प्लॉय आईडी उठाएगा, ये लूप बारी बारी से चलेगा तो एम्प्लॉय आईडी के अंदर जाएगा ना। तो कौन सी सीट से उठाएगा, वो सीट से सबसे पहले तो हम डालेंगे सीट्स अपनी यही वाली पे डॉट रेंज, कौन सी रेंज है इसके अंदर हमारे पास, ये है डी सेवन जिसके अंदर एम्प्लॉय आईडी लिखी हुई है, डॉट वैल्यू इक्वल टू किसके बराबर हो, ये हो हमारी सीट जनवरी या सीट फरवरी या सीट मार्च, हम कौन सी सीट से उठा रहे हैं हम वही यहाँ पे डाल देंगे। मैं करूँगा यहाँ पे सीट्स और सीट का नाम मैं डाल देता हूँ जैन, जैन से डेटा उठाए, डॉट सेल्स कहाँ से कहाँ तक उठाए, एक एक सेल बढ़ेगा हमारा, एन हमने ले लिया, तीन से तैंतालीस तक चलेगा एन, और कॉलम नंबर वो बी। आपके पास कोई भी कॉलम हो सकता है, उस कॉलम में से कितने से कितने तक आपने उस लूप चलाना है वो लूप यहाँ पे चला लें बस। तो ये इस सीट में से उठाएगा और इसके बराबर इस वैल्यू को करता रहेगा डी सेवन को, तो डी सेवन भी ऑटोमेटिक चेंज होती रहेगी। जब डी सेवन यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी चेंज होगी तो सभी की डिटेल भी चेंज होगी और उसी डिटेल को ये यहाँ से PDF फाइल में कन्वर्ट करता रहेगा। बस हो गया जो चेंजमेंट हमारा होना था, बस बाकी हमने कोई चेंज नहीं करना। और लास्ट में हम इधर आएंगे, हम कर देंगे नेक्स्ट को क्लोज, यहाँ पे आएंगे करेंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा क्लोज हो जाएगा। बल्कि ये हम नहीं चला रहे तो हम एंड विथ के बाद ही नेक्स्ट को क्लोज करा देते हैं, ठीक है, पेस्ट, यहीं पे हम नेक्स्ट को क्लोज करा देंगे। अब देखें इस कोड को भी चला के, लेकिन इसमें एक दिक्कत आ सकती है। हमने देखो यहाँ पे सैलरी सीट ली है सीट्स, और एक सीट्स हमने ये ली है, तो यहाँ पे इस सीट्स में तो पहुँच गए, इसके बाद ये सारा डेटा उठा लेगा अपने आप यहाँ से, ठीक है, चल जाएगा, बिल्कुल चलेगा। इस कोड को एक बार में रन करेंगे। पहले मैं यहाँ पे इसको करा देता हूँ डिलीट, ब्लैंक हो गया हमारा फोल्डर। अब यहाँ पे सारी पीडीएफ जनरेट होनी चाहिए और साथ में मेल भी सेंड हो जानी चाहिए। मैं इस पे आके एक ही बार में करा देता हूँ रन, क्योंकि लूप चलेगा बार बार, यहाँ से पूरा रूल लूप चलेगा। एक बार पीडीएफ बनाएगा, उसको मेल करेगा, फिर से दोबारा आएगा, दूसरी पीडीएफ बनाएगा दूसरे एम्प्लॉय की, तो ये 43 तक चलेगा। रन करा देते हैं इसको हम। देखो यहाँ पे, देखो इधर फाइलें अपने आप जनरेट होने लग रही हैं। पहले ये सारी पीडीएफ फाइल create हो जाएंगी एक एक करके, उसके बाद ये बल्क में मेल हो जाएंगी। तो ये थोड़ा सा समय इसलिए लग रहा है क्योंकि मेरे पास बहुत सारी एप्लीकेशन, देखो नीचे देखो बहुत सारी एप्लीकेशन ऑन है, रिकॉर्डिंग भी चल रही है। फिर भी आप देखोगे यहाँ पे ये सभी अलग-अलग नाम की सभी पीडीएफ फाइल यहाँ पे जनरेट ये कर देगा, जितनी भी यहाँ पे होंगी। 40 मेरे ख्याल से 40 के करीब डेटा है मेरा, 3 से 43 तक 40 के करीब डेटा है। तो 24 यहाँ पे आइटम जनरेट कर दिए, 25, 26, 27, और सभी को मेल भी करेगा। और मेरे को ये पता है कि सारी मेल मेरी फेल्ड होंगी क्योंकि सभी मेल एड्रेस मैंने फर्जी डाले हुए हैं, नकली मेल एड्रेस हैं। कोई गलती से इत्तेफाक से मेल अगर सेंड हो गई तो समझो वो इत्तेफाक से कोई सही हो गया, किसी ने उस नाम से मेल बना रखी होगी तो उसके पास मेल चली जाएगी, वो चेक कर लेगा भाई कहाँ से मेल आई है क्या आई है। सारी मेल जनरेट हो गई। अब हमारे पास एक मैसेज आ जाएगा जैसे ही मेल सेंड हो जाएंगी। देखो यहाँ पे कह रहा है PDF file generate successfully, okay. Mail check कर लें, आउटलुक ओपन करते हैं हम यहाँ पे। देखो आउटलुक में तो पहले ही मैसेज आ रहे हैं हमारे पास, सारी मेल डिलीवरी सपोर्टेड का फेल फेल, ये बढ़ते चले जाएंगे। सारे एक ही समय के हैं, 7:31 से लगभग शुरू हुए हैं, 7:32 तक ये सारी मेल फेल हो जाएंगी, कोई भी यहाँ पे पास नहीं हुई है क्योंकि सारे मेल एड्रेस हमारे गलत हैं। अगर मेल एड्रेस सही होंगे तो हमारी मेल पहुंच जाएगी, राइट। तो इस कोड में आप अपने अकॉर्डिंग चेंजमेंट कर सकते हैं, आपकी फ़ाइल कौन सी सीट में रखी हुई है, आपने कौन सा सेल लिया है। और इसके अलावा यदि आप ये वाली सैलरी सीट और ये पे स्लिप दोनों बनाना सीखना चाहते हैं तो हमें कमेंट्स में लिख के बताएं, इसके ऊपर भी हम एक अलग से पर्टिकुलर वीडियो बना देंगे।
और ये कोड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से ये कोड आप कॉपी कर सकते हैं और इसमें अपने अकॉर्डिंग चेंजमेंट करा सकते हैं। अब इसको हम एक बार बटन पे और लगा के देख लें। यहाँ पे आते हैं हम, इन बटन्स के ऊपर हमने वो कोड लगाना है तो राइट क्लिक यूज़ करेंगे बटन के ऊपर, चले जाएंगे असाइन मैक्रो। यहाँ पे हमने सिंगल फाइल भेजनी है तो सिंगल रिमाइंडर का यूज़ करेंगे, ओके। इसके ऊपर भी राइट क्लिक यूज़ करेंगे, असाइन मैक्रो, और यहाँ पे हम करेंगे बल्क वाला और ओके। चल गई यहाँ से। अब यहाँ पे क्लिक करके देखें, मैं यहाँ पे कराता हूँ क्लिक, लीजिए पीडीएफ फाइल जनरेट सक्सेसफुली हो गया हमारा एक बटन से काम। इस फाइल को जब भी आपने सेव कराना है तो इसको मैक्रो इनेबल वर्कबुक में सेव कराना है। हम इसको सेव करेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे सेव एज के अंदर ये मिलेगा save type macro enable workbook, ठीक है। इसमें सेव कराना है तो आपका यहाँ पे मैक्रो इनेबल रह जाएगा। इसके अलावा हमने सिर्फ यहाँ से प्रिंट निकालना है तो प्रिंट पे क्लिक करें, मल्टीपल प्रिंट निकालने बल्क में तो यहाँ पे क्लिक करें। तो ये देखने के लिए लगातार हमारे साथ बने रहिएगा।
तो आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छी अच्छी वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहें। हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।